जो देखती हैं जो आप देखती हैं वो ही कहने की आदी है शायद आप इस शहर की सबसे बड़ी फसादी हैं बहुत शुकरिया यह आप तारीफ कर रहे थे यह बुराई कर रहे हैं इंडिया के साथ मैंने कई बार अपने शोद में भी का है प्रॉब्लम सॉल्ब हो सकता है जो हमें इंडिया के नजर आते हैं तो हम उस पर जब बोलेंगे जब हम कश्मीर पर बात करेंगे यह जब हम कोई ऐसी बात करेंगे जो हम उनके अगेस्ट बोलते हैं तो उस सूरत में इंडियन प्राइम मिनिस्टर और इंडियन गर्मेंट हमसे पैसे वापिस मांगने की डिमांड कर सकते हैं और जैसे ही वो पैसा वापिस मांगेंगे हम बुलना छोड़ देंगे परवेज मुशरफ ने अपनी बुक में भी अगर आपन हमने बनाइगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे ग्रणाँ को किई जैना को अपने किने कि यहां कि घृता हि यह जो है आप श की बात की गई Jadiा這麼 Anschal playing का था जी मैं अलग से बात करूंगा मतलब इंडिया के लिए तो इनाटर डेशन में चले जाते में कश्मीर पर यह होगया माइनॉरिटी पर वो गया लेकिन चाइना के लिए उन्हें का क्श्मीर अमारी शहर हगे बिलकुल और बंगलादेश हमा अपैंडिकस ता इसली हमने क काट के निकाल दिया अगर हम कुछ सीख लेंगे इंडिया से और अगर इंडिया से कुछ सीखते आपको शरम आ रही है तो मंगला देश से सीख लें लेकिन प्लीज किसी से सीख लें जी तो दोस्तों मैं हूँ सुहिब चोधरी और आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूग चैनल रियल इंटर्टेन्मेंट टीवी सबसे पहले आपकी महबतों का बहुत शुक्रिया के आप मेरी एफर्ट को मेरे काम को पसंद करते हैं लेकिन अगर अभी तक किसी ने सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर दें ताके हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँश सके आज हमारे साथ मुझूद हैं आर्जू काजमी जी जो किसी तारुफ की मुखताज नहीं इंडिया पाकिस्तान की अगर सिच्वेशन की बात करें पॉलिटिक्स की बहुत गहरी नजर रखती हैं जी यो पालिटिक्स पे बहुत गहरी नजर रखती हैं इनके साथ बात करेंगे कि जिस तरीके से जितनी तेजी से इंडिया सूपर पावर बनने की दोड़ में आ रहा है जितनी कैना को पीछे छोड़ता नजर आ रहा है पास दोर पे इंडिय country, दूसरे country से तीसरे country लेकिन मकसद एक है टेकनालोजी लाना, मकसद एक है defense system को बेहतर करना, economy बेहतर करना, business को बेहतर करना, इन सब चीजों पर बात करेंगे, लेकिन आर्दू जी पहले मैं आपके लिए एक share कहना चाहता हूँ. जी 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 जरूर. जो देखती हैं, जो आप देखती हैं, वो ही कहने की आदी है, शायद आप इस शहर की सबसे बड़ी फसादी हैं. बहुत शुक्रिया, या आप तारीफ कर रहे थे, या आप बुराई कर रहे थे, ये भी बता दे. आप जिस तरीके से बोलती है, जिस तरीक के सामने रखती है और ये बहुत बड़ी बात है तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं ये पूछना चाहूंगा अभी योई का जो विजट रहा है इंडिया के प्राइम निस्टर का उससे पहले फ्रांस और उससे पहले यूएस एक चीज कॉमन नजर आई है हमें कि वो ब बात करते हैं बिजनसमेन के साथ मतलब अगर उनकी मीटिंग होती है डिनर होता है तो वहां के बिजनसमेन के साथ और अपने भी टीम को साथ लेकर जाते हैं क्या कहना चाहेंगे आप इसके उपर सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी कि बहुत शुक्रिया शुप कि आपने मुझे बुलाया और आपके देखने और सुनने वालों को सबको मेरा सलाम और नमश्कार और आई होप कि आप इसी तरीके से तरह करते रहें जैसे जबदस किसम के शोज आप कर रहें और बात ह तो इंडिया इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं उनको हम देख रहे हैं कि वो किस तरह से अपनी कंट्री को आगे लेकर जा रहे हैं किस तरह से अपनी कंट्री को हर जगा पर हम देखते हैं चाहे वो अमेरिका हो चाहे फ्रांस हो या इवन गल्फ कंट्री वहां पर भी जो ह रहे हैं कि उनकी economy जो है, वो बहुत strong होती जा रही है और जब आपकी economy strong होती है तो आप किसी भी country में जाकर Indian Prime Minister बात कर सकते हैं, कि वो कोई जेट लेना चाहरे हैं या वो कोई और business करना चाहरे है, investment चाहरे हैं, या वो किसी भी किसम के हतियार, या कोई भी चीज अपने कंटरी के लिए लेना चाहते हैं क्यूंकि उनके पास पैसा है वो दे सकते हैं पैमिंट कर सकते है और ये जो कहा जाता है ये बार बार इंडियन प्रैम अपस कंट्री में जा अकेले प्राइम मिनिस्टर का काम नहीं होता, पूरी टीम होती है, हमारे आप पाकिस्तान में फॉर्चनेटली ये रहा है कि टीम नहीं मिली किसी भी प्राइम मिनिस्टर को, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, जब भी आया, लोगों ने अपने साब ने का कि अगर इंडिया से कुछ सीखते है, आपको शरम आ रही है, तो मंगले देश से सीख लें, लेकिन प्लीज किसी से सीख लें, तब ही हम आगे बढ़ पाएंगे, ऐसे ही है, मैं एक सौाल मेरे माइंड में हमेशा रहता है, मैं पबलिक से भी पूछता हूँ, यहां पे मतलब अरब आए और हिस्टि के से फिर इसलाम आया हम तो भी कुछ टाइम पहले मुसलमान हुए अगर हिस्टि की बात करें, जो हमेशा हैं मतलब जो इसलाम को यहां लेकर है, वो इंडियन्स के साथ, वो हिंदू'ोँ के साथ, वो नॉन-मुसलिम के साथ, वो इस यह समझ नहीं आते हैं यह सिर्फ बाहना है उसके लावा कुछ नहीं क्योंकि पैसा तो हम सब लोगों से लेने को तैयार होते हैं हम सिर्फ यह नहीं कहते हैं कि सब्सक्राइब से लेंगे या सिर्फ गल्फ कंट्री से लेंगे पैसा अगर हम मांगने के लिए निकलते हैं तो अगर इंडियन गौवर्मेंट पाकिस्तान को कोई लोन दे दे, उससे होगा ये कि दोनों के मस्लेया हलो जाएंगे ये, आपको हैं या पैसे पाकिस्तान को पैसा मिल जाएगा, ठीक है पैसे उनकी एकोरनोमी काफे फ्रॉंग जा रही तो उनको कोई फ्रॉब्लम नहीं होग लेकिन हमें इंडिया के नजर आते हैं, तो हम उस पे जब बोलेंगे, जब हम कश्मीर पे बात करेंगे, या जब हम कोई ऐसी बात करेंगे, जो हम उनके अगेंस्ट बोलते हैं, तो उस सूरत में इंडियन प्राइम मिनिस्टर और इंडियन गवर्मेंट हमसे पैसे वापस मा पाकिस्तान के लिए इंडियन गाव्मिन्ट से कुछ पैसे मांग लें आसानी से मिल जाएंगे साथ में कंट्री यह दूर से भी नहीं भी निवेजने पड़ेंगे और इंडियन गाव्मिन्ट का सिर्फ फाइदा है इसलिए कि वह और ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी बन चुक लिएंगे हैं ले लिक 명 कि कि बीडेंगे हुश्य को सॉल्व करने की तरफ आएंगे आपको लगते हैं इसलिए के हमें जो भी डॉलर देता है हम उसे कुछ भी कहना छोड़ देते हैं क्या हम हम China को कहते हैं कि वहाँ पे muslims की क्या हालते हैं वहाँ पे नाम Muhammad नी रखा जा सकता… वहाँ पे … वहाँ के muslims को किस तरह से परिशान किया जाते हैं। लेकिन हम China को कुछ नहीं कहते हैं। जिस वक्त है इमरान खां सापकी गवर्मेंट टी और उन ये बात की गई थी बलके किसी international media ने उनसे बात पूछी थी कि आप क्यों नहीं कहते चाइना को तो उन्होंने का था जी मैं अलग से बात करूँगा मतलब इंडिया के लिए तो उनाइटे नेशन में चले जाते हैं कि कश्मीर पे यह हो गया minority पे वो हो गया लेकिन चाइना के लिए उन्होंने का कि मैं अलग से उनसे बात कर लूँगा तो जाहिर है उसकी वज़ा एक ही है और वो है पैसा तो हमारा जब हम समझ चुके हैं कि 76 से हमने कोई खाया कमाया कुछ नहीं है सिर्फ और सिर्फ मांग कर ही गुजा रखी है आप मुझे एक ऐसा टाइम बता दें जब पाकिस्तान ने प्रॉपर तरीके से ट्रेड कियो काम किया हो और किसी से पैसा ना मांगा हो तो शायद ही आपको कोई ऐसा टाइम मिलेगा यह ऐसा कोई साल मिलेगा जादा तर हमने यही किया है कि हम पहले तो हम उससे लेते रहे अमेरिका से पैसे लेते रहे है और ड्र्ون अटेक करवाते रहे अफगानिस्तान के उपबर अफगानिस्तान miracles को भी बीश साल के बाद स चाइना को कुछ नहीं कह रहें तो हम इंडिया को भी कुछ भी कहना बंद कर देंगे वैसे भी अगर वो लोग तीन चार बिलियन डॉलर दे देंगे सिर्फ ट्राय करने के लिए तो मेरा क्याल है कि वो चेक कर सकते हैं कि हम लोग कितने खामोश रहेंगे और क्या नहीं बोले बिल्कुल ऐसे ही है फिर दुबारा से अमन की आशा बीश है स्टार्ट हो जेगी और बड़ी बात आपने चैना के हवाले से बात किया पाकिस्तान में कहा जाता है किश्मीर पाकिस्तान की शाराग है तो यही शाराग का हिस्सा हमने चैना को गिफ्ट भी किया है जो कि तब हमें फील नहीं हुआ इसके लावा अगर बात करें कि पाकिस्तान में किस टाइम पे डेवलब्मेंट हुई है बड़ी हैरत होती है यह चीज़ जानके के डेवलब्मेंट हुई है मार्शला के दौर में तो जो जडर्यन média हो삘 के दोर में development हुई है इसका क्या राज है हमने तो यह सुना था अगर कहीं मार्शला लगती है तो दस साल बीस साल कंट्री पीछे चला जाता है लेकिन यहां पे तो development में डॉलर भी आ रहे होते हैं और कई चीज़ होती लेकिन उसका रीजन आज़र सागर जावलक के जमाने में जाएं तो उस वक्त भी यह अफगान वार शुरू हो चुकी थी और अफगान वार के नाम पर पैसा आ रहा था ठीक है उसक भी कोई कमा नहीं रहते मुशरफ के जम मुशरफ ने अपनी बुक में भी अगर आपने उनकी बुक पढ़ी हो उसमें भी लिखा है और उन्होंने इंट्रव्यूज में भी यह बात एक्सेप्ट की है कि पाकिस्तान ने अपने ही लोग जो है वो बेच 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 दिये थे उदर अफगान वार के टाइम पे और टेररेस्ट और इस किसम जो आटफिटस हम ने बनाई जो कि भी अजनसी को मालूम के बगताके इसין को जब इस double game जादा तर जो है वो जाहिर है कि उसी जमाने में खेले गए जब हमारी dictatorship दी तो पैसा तो आ नहीं था तो पैसा आ गया मुशरफ ने भी एक artificial तरीके से dollar rate जो था वो रोक कर बहुत जादा time के लिए रखा था 64 या 65 ऐसा कुछ बताया जाता है कि उस वक dollar rate रहा था वगर उसकी reason यही थी कि आवगान वाट चल रही थी और हमें डबे भर भर के containers भर भर के dollar मिल रहे थे और उसके बाद जो कुछ हुआ हो आपके सामने ऐसे ही है और कहा यह जाता है अक्सर मैं public में जब बात करने जाता हूँ यह आप बेहतर जानती हैं तो मैं यह पूछना चाहूँगा इंडिया के जो प्राइम निस्टर हैं वो जितने भी countries पे विजट के लिए जा रहे हैं एक दो चीज कामन नजर आती है एक पहले नंबर पे तो वो जो business man हैं उनके साथ meeting करते हैं और foreign investment को अपने country की तरफ लेकर जा रहे हैं secondly जो मैंने चीज़ देखी है वो technology को बहुत focus कर रहे है artificial technology हो space technology हो IT हो इन चीज़ों के ओपर बहुत work करते नजर आ रहे हैं देखें जैसे मैंने पहले का उनके पास team बहूत अच्छी है जो उनको advise करते हैं जाहिर इक प्राइम मिनिस्टर इक पास एक team होती है जडवाइस करती है साथ काम करती है वो Pakistan के पास कभी भी नहीं रही जो भी Pakistan के Prime Minister जाय है उनकी टीम कभी भी ऐसी निहीं रही जो उसकाम को जानती हो इसी वज़ा से यहां पर हमने वो सब कुछ होते नहीं देखा दूसरा बहुत से लोग यह भी बताते हैं कि अमीड़ शाहसाँ हों या PM अमोधी तो नो गुजराती हैं और गुजराती फैमिलीज या गुजराती लोग ज सकते हैं कि business mandate हैं और क्योंके business community से belong करते हैं लेकिन उनको भी शायद उस तरीके से काम करना या तो आया नहीं या करने नहीं दिया गया क्योंकि हमें या हमारे लोगों को जो policy makers हैं उनको तो यही सूट करता है के बहुत कोई भी प्राइम जादा पावरफुल ना हो जाए कि जिससे के वो उनके हाथ से निकल जाए क्योंके कंट्री को कौन चलाता है सब लोग जानते हैं तो इसी वज़ा से शायद हम लोगों की आज यह हालत है लेकिन खराब से खराब होती चली जा रही है और होती गई है लेकिन अब इनको कर पाएंगे जाहिते दो बार चार बार छे बार फिर आप कहेंगे कि फिर फोन उठाना बन कर देंगे अब पकिस्तfacing के साथ वही ओरा है कि चाहे वो फ्रेंडली कंट्रीज हो या अनफ्रेंडली कंट्री वह उन्हों ने आफ उन्हों इंप थोड़ा सा साइड लाइन दिक का बताते हैं जिससे के वो टालेंट पॉलिश हो सके या दुनिया में कहीं जा कर या पाकिस्तान में रह कर कोई ऐसा काम कर सके जिससे पाकिस्तान को समाला जा सके डेफिनेटली मैं अगर यहां पे बैठा हूँ मेरा भी दिल करता है कि अगर मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ अगर मैं सोशल एक्टिविस्ट हूँ या कोई भी काम करता हूँ मैं भी एप्रिशेट करूँ मैं आर्जू जी को बलाओं और बोलूं कि मैं आज पा पाकिस्तान में स्टार्टिंग में ये बताया गया कि वो इंडिया का प्राइम निस्टर बना है वो चाय बेचने वाला है चाय बेचने वाले को इंडिया ने प्राइम निस्टर बना दिया है वो ही चाय बेचने वाला आज इंडिया का लीडर नहीं बलके वर्ड का लीडर बन के सामने आ रहा है जिस तरीके से इंटरनेशनल से है इंडिया की उनके प्राइम निस्टर की और जितनी रिस्पेक्ट दी जा रही है क्या समझती है हमारे यहां पे भी फिर कोई चाहे वाला हो जाए तो वह मैं समझता हूँ कि मैं तो जरूर वोट दूँँगा बिल्कुल ऐसा ही होँजए जाहिए जाहिरे गारिक काम जो है वो चाहिए हो चाहिए क्यों ना बेच रहे हो अच्छा समझा जाता है अगर वो इमानदारी करें हमारी से सब कोई ऐसे वो बाश्या और राज बहारा just कहा जाता था कि वह तो किराटिविग वें कि swoje enhancement किकट Mama और इमरान खान साब को तब भी आप देखी चुके हैं के तोशा खाना और किस तरह के केसिज हैं तो ये काम चोटा बड़ा नहीं होता मेरा ख्याले के अपनी एक परस्नालिटी होती है काम करने का तरीका होता है इमानदारी होती है आप इस वक एक सिंगल करॉप्शन केस जो है वो इंडियन प्राइम इनिस्टर के ऊपर नहीं है और ना बता सकते हैं आपके अपने लीडर इमरान खान समय सब कहते हैं के ठीक है जितना मर्दी आप बुरा बला कहिए लेकिन मोधी जी के ऊपर कोई करॉप्शन का केस नहीं है और यहां पर जितने भी पार्लिमेंटेरियन बैठे वे इस वक भी बैठे इमरान खान के टाइम पे भी जो बैठे थे और आइंदा भी जो बैठेंगे सब के ऊपर करॉप्शन केसिज हैं और उसके बाद सब बैठे होते हैं बड़े विक्टरी के निशान बनाते हैं हमारी जेल से भारा के विक्टरी के निशान बनाते हैं हमारी कंट्री में ही लोग होते हैं शायद कहीं और लोग मूँ चुपाते होंगे कि या जेल से आ रहें तो ये चीजें तो ऐसे कोई फरक नहीं पड़ता और बिलकुल काम करने माला होना चाहिए और हमारी हैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये कि पाकिस्तान से किसी को दिल्चस्पी नहीं है जितने लोग हैं वो हमारे बड़े बड़े मिस्टर ये कहते नजर आते हैं कि ये जो हतकड़ी है ये तो जेवर है मर्द का पॉलिटीशन का जेवर है और जेल सुसराल है मतलब आप समझ की होगी मैं किनकी बात करना चाहरा हूँ तो शायद यही मेंटेलिटी की वज़ा से हम आगे नहीं पारे दूसरी साइड पे अगर बात करें टेकनालोजी के हवाले से चंद्रियान फ्री लांच किया गया और पूरी दुनिया ने अप्रिशेट किया पूरी दुनिया की नजर चंद्रियान फ्री पे अभी तक मुझूद है लेकिन इस से पहले जब चंद्रियान टू की बात करें तो तब पाकिस्तान ने बहुत क्रिटीसाइज किया इवन मीम्स बनाई पाकिस्तान के जो उस टाइम के मिनिस्टर थे साइंस एंड टेक्नालोजी के फाज चोधरी साब उन्होंने बड़ा मतलब इस तरीके से तंज किया आज वही कंग्रेशुलेशन कहते नजर आ रहे ह देखें ये तो बड़ी अनफॉर्चुनेट सी बात है लेकिन ये हिंदुस्तान पाकिस्तान में होता है कि अगर किसी का नुकसान हो जाए तो दूसरे लोग पार्टी करते हैं और हमारी तो खास तरफ पर पार्टी होती है उसक भी पबाद चोधरी साब ने बड़े लोग रहे तो अच्छे तरीके से और आइंदा हम उमीद करते हैं और हम विश्च करते हैं कि वो तुबारा इस किसम की कोई बात ना करें इसलिए के कम से कम इंडिया ने ट्राइ तो किया था हम ने तो ट्राइब ही नहीं है हमारे पास तो इतना पैसा भी नहीं कि हम एक भी जो है वो अच्छी बात है और उसक्तों बलके मैंने देखा था सब लोग रो रहे थे जब वो प्रोजेक्ट फेल हुआ था उनका वो चंद्रियान टू का फ्लॉप हुआ था तो लोग रो रहे थे तो बलके मैं भी रो रहे लगी उनको देखके वड़ी मोशनल सी वह आ ये भी हमको सीखना चाहिए इंडिया से डेफिनेटली आपने बोला कि अगर उन्होंने ये कंग्रेचुलेशन बोला है अगर वो पॉजिटीव थिंकिंग की तरफ आये हैं तो एप्रिशेट करना चाहिए उन्हें इस चीज़ को सराहना चाहिए लेकिन मैं मेरा कहने का मतल नहीं कोई आम इन्सान कोई यूथ से उठके इंडिया को एप्रिशेट करता है किसी चीज़ पे तो उसे अगदार कह दिया जाता है हमारे प्राइम निस्टर हो वो जब दिल चाहे अप्रिशेट करें जब दिल चाहे क्रिटिसाइज करें उन्हें कोई पूजने वाला नही क्या मेरे पास आईडी कार्ड कोई और है पाकिस्तान का और उनके पास कोई और आईडी कार्ड है देखें अगर तो आपको गदारी का सेटिफिकेट मिला है तो इसका मतलब है आप काम ठीक करें अगर अभी तक आपको किसी ने पाकिस्तान में गदार नहीं काए तो पिर आ सोड़ा सा इतियात कीजिए इसका मतलब है आप ठीक नहीं कर रहें तो पाकिस्टान में अगर किसी को गधार का जाया तो इसका मतलब है कि आप बिल्कुल सही रस्ते पर हैं और आप ठीक काम करें इसलिए उससे फिकर करने की कोई जरूरत नहीं बाकिज़ जाहर है कि जो चोड़ देती है और लोग भी कुछ नहीं कह रहें तो जो आम पब्लिक है उसके लिए कानून कुछ और है और दूसरों के लिए कानून कुछ और है वरना नाइन्थ में का जो इंसिडेंट था उसका मास्टर मांड या बार बार इमरान खान को बताया जा रहा है तो इमरान ख आते हैं कि मैं और आप आम लोगों में आते हैं इसलिए हमारे साथ कुछ भी हो कोई खास बात नहीं हाँ ये जो बड़े लोगे इनकी जाहरें के लिए कानून अलग है लेकिन अब अब यूथ की सोच बदल चुकी है शायद ये बड़े चोटे वाला तो हम भी बड़े हैं अगर वो चोटे हैं आम हैं तो फिर हम आम हैं अधर वाइस हम भी आम नहीं हैं मैं ये नाइंट में का अपने वाकिय का खिकर किया अभी कुछी दिन पहले नाइंट में के हवाले से पाकिस्तान में एक डकुमेंटरी बनाई गई है और जिसमें जब दिखाया जाता है तो पर इंडिया के प्राइम निस्टर को picturize किया जाता है उनकी तस्वीर लगाई जाती है क्या वज़ा है कि एक वाकिये से इंडिया का दूर दूर तक अगर लेना देना नहीं है फिर भी हम उसमें भी इंडिया को as a dushman picturize करेंगे अपनी यूथ अपनी पबलिक में ये बात बठाएंगे कि अगर दुश्मन है यानि दुश्मन का मतलब ही इंडिया है हमारे यहां पे यह कंसेट बनाया जा रहे हैं देखें यह तो हम 76 से यही बताते जा रहे हैं अपनी यूद को भी एवन अपनी सारी पॉब्लिक को कि इंडिया हमारा दुश्मन है और इंडिया सब कुछ कर रहा है अलागि वो भी जा रहे हैं अपने कामों में लगें में और जिस तरह प्रोग्रेस कर रहे हैं मुझे पास इस पालतू कामों का टाइम मेरे कहले नहीं होगा लेकिन फिर भी आमारिया यही कहा ज जाता है ताके पिर हम डिफेंस बजट ले सकें ताके हम हर चीज को अपने उपर से अटा के किसी दूसरे पर डाल सके और यहीं वज़ा है कि पाकिसान का अज यह हाल है अगर यह इन चीज़ों को रोक लगा दें और अपने दिमागों को सही कर लें कि इंडिया हमारा हो जाएं मगर अनफॉर्चनेटली अभी फिलाल हम वही देख रहे हैं जो हम सैवन्टी सिक्स एर से देखते आ रहे हैं मैं बहुत अच्छा लगा आप से बात करके लेकिन लास्ट में मुझे यह वाकिया के बारे में थोड़ा सा बताईएगा सीमा हैदर और सच्चिन की ज करती है यह इसके पीछे कोई बहुत बड़ी साजिश जिसे हम कहते हैं वो मुझूद है अब मैं कुछ कह नहीं सकती कहां तक क्या बात साही है लेकिन मुझे यह सिंपल लाव स्टॉरी नहीं लगती मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गडबड है इनकी इनकी स्ट क्वारी में क्योंकि जिस तरह से ये पहुंची है दुबई दुबई से निपाल निपाल से इंडिया और फिर जाकर वहां धार काड़ भी एफेक बनवा लिया पासपोर्ट भी बनवा लिया अपना सिम और मुबायल भी तोड़ दिया एक जो पाकिस्तान पाकिस्तानी नंबर साजिसके अंदर और जिस तरह से साड़ी पहने रही हैं बिल्कुल परफेक्टली में भी साड़ी के बार लिए मैं पहनती हूं लेकिन और लोग भी पहनते लेगे इतने पर्फेक्टली कोई झी मैं पहन पाता, उसके बाद जिसे तरह से हुड़ बात करती हैं तो जैसे पहले कहा कि मेरे जो परेंट्स ते वो इंडिया से ही आए थे तो मेरे घर में तो बहुत जादा हिंडी यूज होती है लेकिन इतनी हिंडी फिर भी नहीं होती या इतनी इंडी फिर भी नहीं बोली जाती जितनी के वो बात कर रही है तो कहीं न कहीं डाउट है और जब इंडिया पाकिस्तान का मामला हो तो पिर चीज़े इतनी साधी नहीं रह जाती तो मेरा ख्याल है इसका फुल इंवेस्टिकेशन होनी चाहिए इस बात की और अगर वो पाकिस्तानी हैं तो उनको पाकिस्तान वापस बेजें वो प्रॉपर तरीके से अपलाए करें वीजा और जो भी प्रॉसेस होता है उसके बाद उनको भारत जाना चाहिए अधरवाइस कोई चाहिए पाकिस्तानी हो या इंडियन उनके ओपर कोई भी भरॉसा नहीं कर पाएगा तो पाकिस्तान में अगर वापस आएंगी क्या उन्हें पाकिस्तान के लोग एकसेप्ट करेंगे क्या वो जिन्दा बचेंगी क्या उन्हें उस तरीके से लाइफ बुजारने की इजाज़त या फिर एक महोल बनाया जाएगा कैसा पॉसिबल है यह तो अब गर्मिंट पे और एजन्सी पे डिफेंड करता है लेकिन पाकिस्तान में अगर कोई यह सब कुछ ना भी करे तब भी कौन से किसी की जान जो है वो बड़ी हिफाज़त से यहां पे तो हरेकी ऐसे घूम रहा है कि लगता है कि बता नहीं आज है कल होंगे या नहीं तो उसमें तो कुछ कहानी जा सकता जहां पे सल्मान तासिर साब को मार दिया गया मशाल खान को मार दिया गया वहां पे कुछ भी पॉसिबल है लेकिन जो लोग यह सब कुछ नहीं कर रहे क्या उनकी जान खत्रे में नहीं है क्या आपको और मुझे थ्रेट्स नहीं आती है क्या हम बाहर निकलते हैं तो हमें पता होता है कि हम घर वापस भी आ जाएंगे जाहिर है पाकिस्तान में तो हर किसी की जान खत्रे में तो इनकी भी होगी लेकिन जाहिर है अगर ये वापस बुलाएंगे गौर्मेंट वापस करेगी इंडिया की तो इन को रखना पड़ेगा पाकिस्टान की गौर्मेंट को इफाज़त borg करनी पड़ेगी स्ीक्यूरिटी भी देनी पड़ेगी इम्रान खान की तरह डास्वीं बनवा दे उनके लिए पुरे दिंए वे इम्र यहाँ पे जो हिंदू मुझूद है हम उनको नुकसान पुंचाएंगे ऐसी खबरें आ रही है हम जजबात में आके ऐसी स्टेटमेंट दे देते हैं पाकिस्तान से इसका यह नहीं देखते कि इंटरनेशनल लेवल पे इमेज किया जाएगा और दूसरे नंबर पे क्या हमने ह लॉप ना जी सीमा एदर का एक बाहना बना रहे हैं अदर वाइस आपको नीप पता कि हिंदू के साथ यहां क्या होता है यह जो माइनारिटिस पाकिस्तान में थोड़ी बहुत रहे गए हैं बाकिस्तान को थुमने कलमा पड़ाई दिया थो उनके साथ वह कितने महभूज ह हैं उनके घर की बच्चियां कितने अफादस हैं यह तो हमें पता है और अब हम इन से इस सब बातों से हम लोग क्या कोई भी इंकार नहीं कर सकता कि यहां पर जो कुछ हो रहा है वो सारी दुनिया देख रही है मगर मुझे हैरत है कि आकर human rights वाले कहा हैं जो यहां आकर किसी को कुछ कहते नहीं है कि इनसान के बच्चे बनो या ठीक हो जाओ बहुत है और वाइस तो हट जगा पहुंच जाते हैं मूठा कर लेकिन पाकिस्तान में जिस तरह से minorities को तंग किया जा रहा है उसको रोकने के लि यहां पर बात करनी पड़ेगी इवन हमारे यहां पर ऐसा concept बन चुका है mainstream media पर तो वैसी कोई बात नहीं करता minority के बारे में हिंदू हों सिख हों S.I. हों लेकिन अगर सोशल मीडिया पर यूट्यू पे कोई बात करता है उनके लिए कोई काम करने की कोशिश करता है अनकी help करने की कोशिश करता है तो society में यह महौन बना दिया जाता है कि यह विशाद हिंदू हो चुक utilizing argues शिख हो चुक के लास्ट में एक बिल्कूल सा क्वेटन है आप उसका अंसर जूर दिएगा कि ऐसे पाकिस्तानी आपके लिए रिलिजन फस्ट है या फिर नेशन फस्ट है मेरे लिए नेशिन फ़स्ट है मिरे लिए लोग ज़ाद है रिलिजन से कोई problem नहीं है लेकिन मेरे लिए religion से जादा इंसान की एमियत है जानदार की एमियत है चाहे वो इनसान हो या जानवर हो मुझे उनकी जादा इमियत है religion की बात में जबर्दस अच्छा लगा आप से बात करके बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें time दिया पीस ओओ, Allah Hafiz